ये तो हम जानते ही है कि गठिया एक ऐसी बिमारी है जिसके चलते हमारा शरीर बहुत परिशान हो जाता है और इसका कोई थाई समाधान या इलाज भी मौजूद नहीं है एक बार ये परिशानी होने से ताउम्र शरीर में जोडों का दर्थ बना रहता है हाला कि गठिया का रोग 40 की उम्र के बाद होता है लेकिन आजकर कम उम्र के लोगों में भी ये समस्या देखी जा रही है आर्थराइटिस से निजात पाने का सबसे आसान तरीका है कि आप योगा और व्यायाम करें इससे आपके शरीर में flexibility बनी रहती है और आपको दर्द में भी राहत मिलती है आईए आजके इस वीडियो में देखते हैं आर्थराइटिस के दर्द से राहत पाने के लिए आप कौन से योगासन कर सकते हैं तो सबसे पहला है मत्से आसन, मत्से आसन करने से गठिया के रोगी को बहुत फायदा मिलता है, इस आसन को करने से पेट की सभी मास पेशियों का व्यायाम हो जाता है, साथ ही पेट में ग्यास और कप्स की समस्या भी नहीं होती, आईए देखते हैं कि आपको मत्से आसन कैसे क मिले हुए, दोनों हाथ हिप के नीचे स्थापित करें, कोहनी पर वजन देते हुए, सीने के भाग को उपर की ओर उठाएं, गर्दन से सिर मोड़ते हुए जमीन पर ठिकाएं, सामान्य स्वास प्रस्वास चलता रहे, लगभग 10 सकेंड तक आसन की इस्थिती बनाए रखें, और धीरे धीरे कोहनी पर पुनह वजन देते हुए, सिर को सीधा करें, सामान्य स्थिती में, विश्त्राम की स्थिती में सीधे लेट जाएं. इसके अराबा आप चाहिए तो प्राणायम कर सकते हैं, गठिया के मरीजों को प्राणायम करने से बहुत रहतमूती है, सुबह सुबह साधारन प्राणायम करने से इस रोक से होने वाले दर्द में आपको रहत मिलेगी, प्राणायम करने के लिए किसी समतर जगे पर प्राणायम का क्या है? नाडिक शोधन, दूसरे ध्यानात्मक आसन जैसे बदमासन, स्वस्तिक आसन या वजरासन में भी किया जा सकता है, जो जमीन पर बैठने में असमर्थ हैं, वे कुर्सी पर बैठ कर अभ्यास कर सकते हैं. सुखासन में बैठते समय सुनिश्चित करें कि आपका मेरुदंड सीधा हो, सर उंचा, दोनों हतेलियां घुटनों पर और आखे बंध हों. अपने मेरुदंड को सीधा रखने में आप दीवार का सहारा ले सकते हैं. अब कुछ गहरी सांसे लेकर शरीर को आराम की स्थिती में लाएं. नाड़ी शोधन का अभ्याज शुरू करने से पहले आईए अपनी उंगलियों की पहचान कर लेते हैं. अंगुठा, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा. अब अपने बाई हतेली को ध्यान मुद्रा में लाने के लिए अपने अंगुठे और तर्जनी उंगली को आपस में छूकर एक गोले का आकार दें और अपनी मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें. अब दाई हथेली को नासागर मुद्रा में लाने के लिए मध्यमा और तरजनी उंगली मोड कर बंद करें और अंगूठा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें। अब अपनी दाई नासी का चिद्र से सांस भीतर लें और उसे अंगूठे से बंद कर बाई नासी का चिद्र खोल कर सांस बाहर छोड़ें। यह नाडी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायाम का एक चक्र है। ऐसे पांच चक्र दोहराएं। गौमुकासन जो लोग गठिया की परिशानी से जूज रहे होते हैं, उनके लिए गौमुकासन का भ्यास करना बेहद उप्योगी हो सकता है। यदि आप लोजाया गौमुकासन प्राक्टिस करते हैं, तो आपको कुछ ही दिनों में फरक नजर आने लगेगा। आए देखते हैं गौमुकासन करने का सही तरीका। गौमुकासन नमस्कार, मैं शक्ती, फिटनेस एक्सपर्ट और गौडवेश फिटनेस। आज हम करने जा रहे हैं गौमुकासन। गौमुकासन जब हम पूरी तरह से इस पोस्टर में आ जाते हैं, तो यह आसन गाएं के मुक जैसा लगता है। अपने मैट पर सिबसे पहले आप बैठ जाएं, अपने पैरों को सामने की और फैला लेजिए इस सेथी में, कमर को सीधा रखिए और उसके बाद आपको अपना राइट लेग जो है नीचे की और लाना है, मैं आपको पहले दिखा देती हूं क्या करना है। मैं हील को इस तरह से आपको अपने हीप के नीचे रगड़े ला है। बैठना नहीं है, इसको खलका सा इधर की और तक시면 आपकी एडिए और हिप साथ में मिल जाए। साथ इस तरह से आपको करना है। और ये वालो जो लेग है दूसरा लेग इसको इस तरह से कि आपकी नी टू नी एक दूसरे के ऊपर आए मैं आपको इसको सामने से दिखाते हूँ पैर को इस तहाँ से रखते हुए यह देखें कर लोगों इस तरह से होता है वो गलत है नी बहुत प्रॉस उसमें जा रही है या फिर बहुत जादा अंदर कर देते हैं और स्टेश कर देते हैं तो इसको सिरफ नीस के ऊपर आना चाहिए एक नीस के दूसरे पैलर में होने चा कमर को सीधर लख्त यह आपका फाइनल को से है लग के कॉष्टिर ऑब इसमें हाथ हो की मुद्रा vin क्या है जो अपका उपर है वही हाथ आपको इस तरह ses ऐग kilometres शोट आपका नीचे की आप तो से फेलाप हो कौहनी को फुरेट को क्डम स्टी करना प्लाइव सुद्र जाना हाथ को पीछे हाथ को लॉक अधियां कुछिक पकर्स है कि अभी आपको आपको दुखा कि तरह से आप इसको पगर सकते हैं और आखे बंद करके पूरा द्यान पका जो पोहनी है नीचे गिyimना जो के पीछे वाला हाथ देखेंगे अब मैं इसको पीछे से दिखाते हूं आपको किस तरह से करना है यहांसन यह आपने उपर हाथ किया और नीचे से इस तरह से पकड़ लिया आपसे जितना हो सो कि उतना करना है अगर आपका हाथ यहां तक आ रहा है तो भी कोई पॉबलम नहीं है यहां तक आ रहा है तो भी कोई पॉबलम नहीं है आपके हाथ में अभी लचीला पर नहीं है आप मतलब बिलकुल फ्लेक्सिबल नहीं है आपके आम तो आप बिलकुल ओ तो हुद करते हैं जिन जो लोग ध्यान करते हैं वो ये असन ज्यादातर पोस्टर को इस पोस्टर को अपनाते हैं मतलब आप ध्यान में आपको हाथ उपर नहीं करने हैं वे आप सकते हैं आशा है आपको ये योगासन आसान लगे होंगे और आप रोजाना ये प्रैक्टिस करेंगे आप केवल 21 दिन इन योगासनों का भ्यास करके देखें आपको फरत जरूर नजर आएगा फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो सहायक और जानकारी पून लगा है तो कृपया इस वीडियो को अपने फ्रेंट्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें शायद किसी की मदद हो जाए थांक यू फो वाचिंग इस वीडियो, मीट यू नेक्स ताइम अटल जायद पूंस तेे वाप्य एंवी शेयर के हूँ लेडियो